नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। मिथुन राशि 10, 11, 12 जून, ये तीन दिन ग्रहों का कुछ ऐसा महासंयोग बनेगा। आठ ग्रह होंगे, चार योग होंगे जो आपके जीवन में शुभ और अशुभ दोनों परिणाम लेकर आएंगे। ऐसा कभी-कभी होता है, इसलिए ये तारीखें कुछ विशेष है। ध्यान से देखिए अपनी गोचर कुंडली को। देखिए तीन नंबर की कुंडली है, चंद्रमा और केतु पंचम भाव में बैठे हैं, ग्रहण दोष का निर्माण कर रहे हैं, और गुरु और मंगल कहाँ पर बैठे हैं, दशम भाव में बैठे हैं। बहुत ही अच्छा योग बन रहा है, हंस योग बन रहा है। मंगल यहाँ पे कुल दीपक योग भी बनाते हैं। शुक्र और राहु जो है ग्यारहवें भाव में बैठे हैं, जो कि थोड़े से खतरनाक हैं, लेकिन कुछ शुभ है तो कुछ अशुभ भी है। बुध और सूर्य का बुध आदित्य योग बनेगा बारहवें भाव में, शुभ योग है लेकिन अशुभ भाव में बन रहा है। तो अब ये जो योग बन रहे हैं, ग्रहों की स्थिति बन रही है, ये आपके लिए क्या लेकर आएगी, ये मैं आपको बताने वाला हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबाते, Facebook और Instagram पर भी हमें आप फॉलो जरूर करें। तो शुरुआत करते हैं कि सबसे पहले देखते हैं कि चंद्रमा और केतु का ये जो पंचम भाव में आपका ग्रहण दोष बन रहा है, ये हमारे जीवन पे क्या प्रभाव डालेगा। तो चंद्रमा क्या है? चंद्रमा मन है, चंचल मन जो होता है, चंचल होता है चंद्रमा। केतु क्या है? बददिमाग। केतु के पास देखिए दिमाग नहीं है, सिर्फ धड़ है। तो केतु के पास दिमाग नहीं होता है। तो जिस व्यक्ति के पास दिमाग ना हो उसके बारे में आप क्या कहेंगे कि भाई तुम बददिमाग हो, पागल हो, मूर्ख हो। तो आप क्या कर बैठेंगे, कब क्या कर बैठेंगे, किसी को पता नहीं चलेगा। कहेंगे कुछ, करेंगे कुछ, तो आदमी आपको समझ नहीं पाएगा, जिसकी वजह से आप अपना नुकसान कर बैठेंगे। किसी भी काम को करने से पहले आपको खूब सोच विचार करना चाहिए और अपनी गलतियों से सीख लेनी चाहिए, जो कि आप नहीं लेंगे। और खूब सोच विचार नहीं करेंगे, जल्दबाजी में काम करेंगे और नुकसान खाते चले जाएंगे। अब देखिए चंद्रमा और केतु का ग्रहण दोष पंचम भाव में होगा तो आपके प्रेम संबंध अगर हैं तो वहां पे तनाव हो जाएगा। नए प्रेम संबंध अगर बनने वाले होंगे तो वहां टेंशन हो जाएगी, मित्रता में टेंशन हो जाएगी, वैवाहिक जीवन में तनाव हो जाएगा। संतान के साथ वाद विवाद को आप देखेंगे, संतान के साथ आपकी दूरियां बढ़ सकती हैं। अगर आप संतान के सुख के लिए इच्छुक हैं तो वहां पर विलंब हो सकता है, परेशानी आ सकती है। गर्भवती महिलाओं को दिक्कत हो सकती है, खासकर वो महिलाएं जिनका गर्भ तीन महीने तक का है, मतलब पहला दूसरा तीसरा महीना चल रहा है, वो विशेष सावधानी रखें। अब इस समय में मानसिक अशांति बनी रहेगी, टेंशन बनी रहेगी, किसी ना किसी प्रकार की चिंता बनी रहेगी। जुआ, सट्टा, शेयर मार्केट, इन सब चीजों में आपको लाभ होने की बजाय हानि हो जाएगी। आप जल्दबाजी में बिना सोचे समझे इन्वेस्ट कर बैठेंगे।
सेहत को लेकर सावधानी रखनी होगी। आपके अगर बच्चे बड़े हैं यानी कमाने लायक हैं तो उनका माता पिता से विरोध हो सकता है। अगर बच्चे छोटे हैं तो उनकी सेहत में प्रॉब्लम आ सकती है, पढ़ाई में प्रॉब्लम आ सकती है। परिवार में किसी बड़े को शुगर की समस्या या आपको खुद को शुगर की समस्या डिटेक्ट हो सकती है, या फिर आपका आ, क्या कहते हैं दिल संबंधी प्रॉब्लम आपके सामने आ सकती है, यानी हार्ट संबंधी प्रॉब्लम, शुगर, बीपी, हार्ट संबंधी प्रॉब्लम एकदम से निकल के सामने आ सकती है। आपके मन में भ्रम की स्थिति पैदा रहेगी, करें कि ना करें, ऐसा करें कि वैसा करें, ऐसी भ्रमित रहेंगे, हमेशा कंफ्यूज रहेंगे, दिमाग चार जगहों पर घूमता रहेगा, ये करें कि वो करें। ये युति जो है आपकी टेंशन बढ़ा देगी, आपके कामों को अटका देगी और आपको बहुत ध्यान रखकर कदम रखना होगा। चने की दाल आप बहते हुए पानी में बहाते हैं तो आपको कुछ शुभ परिणाम मिल सकते हैं। और गुरु और मंगल की युति अब देखिए दशम भाव में, तो पहली युति खतरनाक थी, अब दशम भाव में गुरु और मंगल की युति है। तो दशम भाव में गुरु और मंगल की युति होना एक अच्छी युति है। यहाँ पे हंस नामक पंच महापुरुष योग बन रहा है, मंगल कुल दीपक योग बना रहे हैं। तो अब ये क्या करेगी, देखिए पहली वाली युति ने, ग्रहण दोष ने आपको टेंशन दी परिवार की, बच्चों की, सेहत की, इन सब टेंशन की, उसने पैसे से संबंधित मामलों में कोई टेंशन नहीं दी आपको। अब यहाँ पर आपको पैसा मिलेगा, यानी कि आपकी कार्य स्थिति में सुधार होगा, नौकरी व्यापार में स्थिति आपकी बदलेगी, कुछ बेहतर कर पाएंगे, नौकरी बदल सकते हैं, नई नौकरी में जा सकते हैं, कुछ नए चेंजेस कर सकते हैं नौकरी में। शुभ फल आपको नौकरी में यहाँ पर प्राप्त होंगे, यानी कि आपको नौकरी और व्यापार में कुछ अच्छा देखने को मिलेगा। पिता को लाभ होगा, पिता की संपत्ति बढ़ेगी। आपकी नौकरी में कोई तकलीफ थी, कोई टेंशन थी, वो लगभग लगभग दूर हो जाएगी। समस्याओं का अंत होगा, आप अपने काम को बढ़ा पाएंगे। आप गरीब हैं तो अमीर बन जाएंगे, ऐसा कह सकते हैं अपने काम के बल पर। हो सकता है परिवार में टेंशन हो, लेकिन नौकरी पेशा आपका बहुत अच्छा चलता रहे। मंगल आपके काम में और अच्छी इजाफा लेकर आएंगे, बढ़ा देंगे आपके काम को। दुनिया में आप मुश्किल से मुश्किल काम करते हुए चले जाएंगे। हंस योग बन रहा है तो आपके कामों में प्रसिद्धि मिलेगी, पैसा मिलेगा, आप और आगे बढ़ते चले जाएंगे। तो कुल मिलाकर कार्य क्षेत्र के लिए और घरेलू स्थिति के लिए, घरेलू सुख शांति के लिए भी यहाँ पर थोड़ा सा आपको अच्छा हिसाब किताब देखने को मिलेगा। लेकिन फिर भी पंचम भाव में केतु और चंद्रमा आपकी टेंशन को बना के रखेंगे। हाँ, आपको ये टेंशन नहीं होगी कि मेरे पास पैसा नहीं है, मेरे पास काम नहीं है, मेरे पास नौकरी नहीं है, मेरे पास व्यापार नहीं है, मैं बेरोजगार हूँ, ये टेंशन खत्म हो जाएगी। लेकिन जो घर की टेंशन है, बच्चों की टेंशन है, वो सब बनी रहेगी। अब देखिए एक खतरनाक युति यहाँ पे क्या है, ग्यारहवें भाव में शुक्र और राहु की युति है। वैसे तो देखिए ग्यारहवें भाव में हर ग्रह अपना अच्छा फल देते हैं, लेकिन कॉम्बिनेशन खराब हो गया। अब राहु क्या है, पाप है, शुक्र भी पापी ग्रह, दो पापी ग्रह, तो क्या हो गए, अब वासना विलासिता बढ़ जाएगी, अब लालच बढ़ जाएगा। अब नौकरी में आपका लालच बढ़ जाएगा कि मैं और कमाऊं, मैं ज्यादा काम कर लूं, मैं ऐसा कर लूं, और ज्यादा के चक्कर में आप फंसते चले जाएंगे, आपके मन में भटकाव आ जाएगा। अब देखिए मंगल और गुरु आपको नौकरी दिलाएंगे, लेकिन यहाँ पर राहु और शुक्र, चंद्रमा और केतु आपको कंफ्यूज कर देंगे, ये वाली नौकरी करूं कि वो वाली नौकरी करूं, ऐसे करूं कि वैसे करूं, इसमें आप फंसते चले जाएंगे। आपके मन के अंदर लालच आ जाएगा, आपके मन के अंदर उतावलापन आ जाएगा। पिता पुत्र के रिश्तों में भी थोड़ी बहुत अनबन देखी जा सकती है। पिताजी कहेंगे सब्र रख करके चलो, धीरे धीरे चलो बेटा, आप कहेंगे नहीं मैं सुनूंगा नहीं, मैं तो अपने मन की करूंगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा मन मुटाव देखने को मिलेगा। आप ईमानदारी की बजाय धोखे से पैसा कमाने वाले इंसान बन जाएंगे, यानी चालबाजी करने लगेंगे, षड्यंत्र करने लगेंगे, ठगी से पैसा कमाने वाले सोचने लगेंगे। कई बार आप अपनी कमाई को अय्याशी में लुटा देंगे। अब देखिए कई बार क्या होता है, आप बहुत अच्छा कमा लेंगे, बहुत पैसा जोड़ लेंगे, लेकिन कमाई को अय्याशी में लुटा देंगे। अब अय्याशी क्या है? ऐशो आराम, फला इधर उधर देना, शराब पीना, मछली खाना, चिकन खाना, मीट खाना, इन सब चीज़ों में उड़ाना, बेफालतू की जगह पर जाना, सट्टे जुए, शेयर मार्केट में पैसे की बर्बादी करना, ये सब में आप अपनी चीज़ों को लुटाते हुए चले जाएंगे। बुरी आदतें आपके अंदर पड़नी शुरू हो जाएंगी। ग्यारहवें घर का राहु शुक्र के साथ जो है आपके अंदर वासना को बढ़ाता है। तो अब आप रिश्तों में विश्वासघात कर सकते हैं, अपने जीवन साथी के साथ, अपने प्रेमी प्रेमिका के साथ रिश्तों में विश्वासघात करें, कहीं और चक्कर चला के बैठ जाए। बच्चों से संबंध तो मैंने बोला खराब होंगे, तो यहाँ पे भी संकेत है कि संबंध खराब होंगे। सिगरेट, जुआ, शराब इत्यादि में पैसा फूंक देते हैं। आपको यह युति मतलब परस्त बना देगी। आप बस अपना सोचेंगे, अपना काम बनता, भाड़ में जाए जनता, ये वाला दिमाग आपका हो जाएगा। आप पैसा कमाएंगे लेकिन पैसा जोड़ नहीं पाएंगे, क्योंकि आपका मैनेजमेंट बढ़िया नहीं होगा कि पैसे को कहाँ रखना है, कैसे रखना है। सब पैसा इधर उधर आपका घर वाले, दोस्त यार इधर उधर सब उड़ा डालेंगे। पैसे पर आपके दोस्त यार, आपके घर वाले लोग ऐश करेंगे, आप बस कमाते जाएंगे और बाद में टेंशन लेंगे, कमाया इतना बचा इतना, यानी दस कमाया नौ खर्च हो गया, एक रुपया बचा, अब इससे क्या करें। तो यहाँ पर व्यक्ति ना कई बार ठरकी हो जाता है। शुक्र और राहु की स्थिति ठरकी, ठरकी समझते हैं, अब ठरकी शब्द को आप लोग सब समझते समझ जाइएगा। कई बार व्यक्ति ठरकी हो जाता है, औरतों के बारे में ज्यादा सोचने लगता है, औरतों के सपने देखने लगता है, सपने में बड़ी बड़ी हीरोइनें आने लगती हैं, सपने में ख्याल आने लगते हैं। तो ऐसे स्थिति में भी क्या होता है कि व्यक्ति काम से उसका मन उचट जाता है। अब गुरु और मंगल आपको काम दे रहे हैं और आप आराम से बैठ के औरतों के बारे में सोच रहे हैं, फिल्मी दुनिया के बारे में सोच रहे हैं, लेना नहीं एक नहीं देना दो नहीं, ठरकी हो गए, किसी के पीछे पड़ गए तो पड़ गए, पीछे पीछे घूमे जा रहे हैं उसी के, किसी की फोटो देख के प्यार में पागल हो गए, है ना जी। मैं आपको एक किस्सा बताता हूँ, आपको शायद सुन के हंसी आएगी। मेरा अपना एक मित्र था, उसको एक, मैं नाम नहीं लूंगा, एक हीरोइन थी, बहुत बहुत अच्छी हीरोइन थी, उनकी फिल्म आती थी। जब भी उनका पोस्टर लगता था, पहले पोस्टर लगते थे दीवारों पे, ये फिल्म रिलीज हुई, तो वो हीरोइन का जब भी फिल्म रिलीज होती थी तो वो पोस्टर लगता था, तो अलग अलग तरीके के पोस्टर होते थे, किसी में हीरो का फेस बड़ा है, किसी में हीरोइन को ज़्यादा दिखाया, तो हीरोइन वाला पोस्टर जहाँ पे लग गया नई फ़िल्म का, तो वो हीरोइन को ऐसे देख, देखा करता था, ठरकी। अब उसके दिमाग में नए नए ख्याल आते थे, मैं हीरोइन के साथ घूम रहा हूँ, ये हीरो की जगह मैं हूँ। एक दिन वो घर नहीं पहुँचा स्कूल से, तो उसके घर वालों का फ़ोन आया, भाई आपके साथ तो नहीं है, आपके साथ तो नहीं है। तो हम लोगों ने कहा भाई, उसके फादर को कहा भाई वहाँ पिक्चर लगी है, देख लो, पिक्चर हॉल के बाहर ना बैठा हो। तो पता चला कि उसके पिताजी गए तो पिक्चर हॉल के बाहर बैठा था, वो हीरोइन को देखे जा रहा था, ठरकी हो गया था। कॉपी में लिख रहा है मैं तुम्हारे साथ घूमने जाऊंगा, मैं तुम्हारे साथ ये करूंगा। तो ऐसे में क्या व्यक्ति, अब उसने पढ़ाई लिखाई सब छोड़ के दिमाग उसका कहाँ लग गया, इस तरफ लग गया। तो किसी स्त्री के प्रति अपने मन में जिसको आप पा नहीं सकते हो, लेकिन उसको पाने की चाहते जाग जाएंगी कि I am the best, मैं ही हीरो हूँ। जैसे फिल्मी हीरो सब कुछ कर लेते हैं ना, तो उसके अंदर भी हीरो की आत्मा आ जाएगी, तो उसको ठरकीपन बोलते हैं, पीछे पीछे भाग जाते हैं। तो स्त्रियों के प्रति ज़्यादा उल्टा सीधा सोचना, ठरकीपन आपके अंदर आ सकता है, ये आपके लिए नुकसानदायक होगा। अब बारहवें घर में बुध आदित्य योग बन रहा है, तो आप अपने घर के जो बड़े लोग हैं उनका विरोध पाएंगे। देखिए, आप गलत काम करेंगे, आप उल्टा सीधा काम करेंगे, घर वाले रोकेंगे तो आप कहेंगे नहीं मैं तो वही करूंगा, ठीक है। अब सुनते कहाँ हैं, तो फिर यहाँ पे घर के बड़ों से विरोध पाएंगे, चाहे पिताजी हो, चाहे चाचा हो, चाहे ताऊ हो, चाहे बड़ा भाई हो। आप घर की संपत्ति, आपकी जो जो कई बार होता है ना, पिता की संपत्ति है या बड़ों की संपत्ति है, वो फंस जाती है। आपने कई बार ऐसे किस्से सुने होंगे कि चाचा जी ने हड़प लिया, बड़े भाई ने हड़प लिया, फला फला रिश्तेदार ने हड़प लिया। तो ऐसे आपकी संपत्ति भी इस समय में हड़पी जा सकती है, क्योंकि आपका दिमाग तो ठरकी होगा, इधर उधर लगा रहेगा और दूसरे लोग मौका देख के हाथ साफ कर ले जाएंगे। जुआ, सट्टा, शेयर मार्केट में पैसा लगाकर बहुत बड़ी बर्बादी हो सकती है। बिना सोचे समझे धन का निवेश ना करें, अपनी संपत्ति को आप फंसा लेंगे या बर्बाद कर देंगे। कमाई होगी लेकिन बचेगा कुछ नहीं, या तो उड़ा देंगे या अपने आप उड़ जाएगा। तो भैया बहुत ध्यान रखने की आवश्यकता है, इन तीन तारीखों में तो खास करके बचिएगा, ऐसी हरकतें मत करिएगा। अब ये जानकारी सुन के आपको डर लग रहा है या अच्छा लग रहा है ये आप जाने, लेकिन सच यही है, सच को सुनने की आदत डालिए। अगर सब दिन एक जैसे अच्छे होते तो भगवान दुख नाम की शब्द को बनाता नहीं। भगवान ने दुख, परेशानी, कष्ट, ये सब शब्द बनाए हैं, क्यों बनाए हैं? हमारे आपके लिए ही बनाए हैं। अगर हम सावधान नहीं रहेंगे तो इन सबको झेलना पड़ेगा। तो अभी से मिथुन राशि वाले सावधान हो जाएं, इन तीन तारीखों में कमर कस लें, वरना तकलीफ बढ़ सकती है। तो उम्मीद करता हूं आपके जीवन में सब मंगल मंगल, और मैं तो भैया उम्मीद कर सकता हूं और आपको आशीर्वाद दे सकता हूं, आपके लिए शुभकामनाएं दे सकता हूं कि आपके जीवन में ऐसी कोई घटना न घटे जिससे आप परेशान हो। तो मैं उम्मीद करता हूं आपका वक्त अच्छा बीते, आप खुश रहें, प्रसन्न रहें, आनंद में रहें, मुस्कुराते रहें और जीवन में तरक्की पाते रहें। कोई समस्या, कोई परेशानी है, अपनी जन्म कुंडली बनवानी है, अपनी जन्म कुंडली मुझसे दिखवानी है, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी जन्म कुंडली देखूं तो आप दिए गए नंबरों पर संपर्क करें, मुझसे बात करें, मैं आपको सही सलाह दूंगा जो भी आपकी कुंडली को देखकर आपको देनी चाहिए। ठीक है जी, आप संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।